हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का GYAN_SAGAR इंस्टीट्यूट के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो स्टूडेंट्स जो है यहाँ पर अगस्त मंथ का CURRENT AFFAIRS डिस्कस किया जा रहा है। उसी श्रृंखला में आज ये फोर्थ वीडियो है, तो ये फोर्थ पीडीएफ है क्वेश्चंस की, इस पर हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो आप लोग कॉपी और पेन लेकर जो है बैठे होंगे, कॉपी और पेन लेकर बैठ जाइएगा और जो भी चीज़ें साथ में नोट करते हुए चलिएगा। जो भी किसी भी क्वेश्चंस के जो भी की पॉइंट्स होंगे वो आप साथ में नोट करते हुए चलिएगा। तो और ये जो है आपका किसी भी एग्ज़ाम हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, उसके लिए ये CURRENT AFFAIRS जो है सफिशेंट रहेगा आपका। कोई भी वन डे एग्ज़ाम होते हैं उनके लिए सफिशेंट रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। आज का अपना पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस नेशनल हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? तो आज का पहला क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है, नेशनल हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन छः अगस्त, सात अगस्त, पाँच अगस्त और तीन अगस्त। तो इसका जो यहाँ पर सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि सात अगस्त। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस प्रतिवर्ष सात वर्ष को, सात अगस्त को हर साल मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, किस वजह से मनाते हैं, क्या उद्देश्य होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग आगे इसके संबंधित तथ्य में सारी चीज़ें वहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आइएगा इसका संबंधित तथ्य देख लेते हैं। संबंधित तथ्यों में यहाँ पर लिखा हुआ है कि सात अगस्त 2020 को देश भर में छठवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया। तो ये चीज़ जो है ध्यान देने वाली है। सात अगस्त को देश भर में छठवां, यानी कि इस बार जो ये दिवस मनाया गया है वो छठवें नंबर का दिवस था, क्योंकि इस तरह के प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछ लेता है कि सात अगस्त 2020 को देश भर में कौन सा राष्ट्रीय हथकरघा, कौन से क्रम का राष्ट्रीय हथकरघा दिवस नेशनल हैंडलूम डे मनाया गया। तो आपको मालूम होना चाहिए कि छठवां जो है वो राष्ट्रीय हथकरघा दिवस इस बार 2020 को मनाया गया है। अगला पॉइंट लिखा हुआ है कि इस दिवस को मनाने का उद्देश्य हथकरघा उद्योग के महत्व एवं आमतौर पर देश के सामाजिक आर्थिक विकास में इनके योगदान के बारे में जागरूकता फैलाना है। ठीक है, तो इसका उद्देश्य क्या है मनाने का कि जो ये हैंडलूम जो ये इंडस्ट्री है, जो हथकरघा उद्योग है, उसकी इम्पोर्टेंस को बताने के लिए उसके महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करना है और देश के सामाजिक आर्थिक विकास में इनका योगदान क्या है इसके बारे में भी जागरूक जागरूकता फैलानी है कि और इनका जो है सामाजिक आर्थिक विकास में, देश के सामाजिक और आर्थिक विकास में इस हथकरघा जो हथकरघा जो उद्योग हैं उनकी भी एक भागीदारी सुनिश्चित करना और उसका योगदान जो है वो उसको उसके बारे में लोगों को बताना, तो ये इसका उद्देश्य है। और यहाँ पर जो है ये क्यों मनाया जाता है, सात अगस्त को ही क्यों मनाया जाता है, यह यहाँ पर तीसरा पॉइंट आपको यही बता रहा है कि सात अगस्त को ही क्यों मनाते हैं। तो लिखा हुआ यहाँ पर कि गौरतलब है कि सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच, नाइनटीन ज़ीरो फाइव को कोलकाता के टाउन हॉल में एक जनसभा में स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक शुरुआत की गई थी।
ठीक है, देश में जो है वो स्वदेशी आंदोलन की जो औपचारिक शुरुआत है वो 1905 में होती है कलकत्ता के टाउन हॉल से, और जो डेट थी वहाँ पर जो जनसभा की गई थी, यानी स्वदेशी आंदोलन को चलाने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए जो एक जनसभा हुई थी वो सात अगस्त को हुई थी। इसी वजह से, इसी वजह से सात अगस्त को जो है, सात अगस्त को जो है भारत सरकार ने राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के बारे में इसको घोषित कर दिया। तो ये जो आंदोलन था स्वदेशी आंदोलन, इसकी क्या, इसका उद्देश्य क्या था? इस आंदोलन में घरेलू उत्पादों और उत्पादन प्रक्रियाओं का, घरेलू उत्पादों और उत्पादन प्रक्रियाओं का पुनरुत्थान करना था। ठीक है, जो घरेलू उत्पाद होते हैं, जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स होते हैं और उनका जो उत्पादन की जो प्रक्रिया होती है उनको दोबारा से शुरू करना, क्योंकि अंग्रेज़ जो आए थे, अंग्रेज़ों ने यहाँ पर जो औद्योगिकरण जब लाया था, ठीक है, आपको मालूम है जब उन्होंने देश में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन किया, औद्योगिकरण जो किया, उसमें क्या था, ये जो छोटे-छोटे जो हथकरघा उद्योग वगैरह थे, जो भारत के पारंपरिक उद्योग थे, ये सारे नष्ट हो गए थे और इन सारी, ये सारी चीज़ें अस्त व्यस्त हो गई थी। इस वजह से क्या हुआ, स्वदेशी आंदोलन की मांग हुई और इन चीज़ों को दोबारा से शुरू करने के लिए एक आंदोलन जो हुआ उसकी जनसभा सात अगस्त को ही हुई थी। तो भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2015 को, अगला पॉइंट पढ़ रहे, पढ़िएगा कि भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2015 को इस आंदोलन की याद में प्रतिवर्ष 7 अगस्त को इस दिवस को मनाने की घोषणा की गई। ठीक है, उनतीस जुलाई 2015 को इसकी घोषणा की गई और फिर 7 अगस्त 2015 को पहला दिवस मनाया गया। तो 2015 में पहला, 16 में दूसरा और 2017 में तीसरा था, 18 में चौथा, 19 में पांचवा और 20 में छठवां। तो पहला दिवस कब मनाया गया था? ये 7 अगस्त 2015 को। ठीक है, यहाँ पर जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है कि इस वर्ष दिवस के अवसर पर वस्त्र मंत्रालय द्वारा वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से एक समारोह का आयोजन किया गया। ठीक है, तो यानी कि बैठक तो जिस तरीके से कार्यक्रम हर साल यहाँ पर कई सारे कार्यक्रम देश में होते हैं, कई स्तर के कई कार्यक्रम गांव-गांव में और राज्यों में, जिलों में, सब जगह यानी कि कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित होते हैं। लेकिन इस वजह, इस वर्ष जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से ये सारे कार्यक्रम आयोजित नहीं हो पा रहे हैं मूर्त रूप से। तो वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से समारोह का आयोजन वस्त्र मंत्रालय के द्वारा किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपको जो कुछ चीज़ें याद रखने वाली हैं वो सात अगस्त को यानी कि राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया। कौन सा मनाया गया इस वर्ष? तो छठवां मनाया गया। ठीक है, क्यों मनाया जाता है सात अगस्त को ही? तो एक पॉइंट आपको ये यहाँ पर नोट करना है कि 1905 को कोलकाता के टाउन हॉल में एक जनसभा हुई थी स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक शुरुआत करने के लिए। ठीक है, तो ये आपको इसका बैकग्राउंड हो गया। पहला दिवस कब मनाया गया था? सात अगस्त 2015 को पहला मनाया गया था। और इसकी घोषणा कब की गई थी? तो घोषणा की गई थी उनतीस जुलाई 2015 को। ठीक है, मोदी सरकार के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। तो ये तीन से चार पॉइंट यहाँ पर आपको लिख देने हैं और इसका जो महत्व उद्देश्य वगैरह है वो आपको एक लाइन में बस लिख देना है कि इस, इस हथकरघा उद्योग के महत्व को और सामाजिक आर्थिक विकास के योगदान को बताने के लिए और इनका जो है इनकी भूमिका इनमें सुनिश्चित करने के लिए। तो ये चार से पाँच पॉइंट जो हैं आप इनको लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। और इसी के साथ जो है हमारा अगला दूसरा क्वेश्चन जो है उस पर हम लोग चलते हैं, उसको स्टार्ट करते हैं।
दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट करने के पहले जो है हम आपको एक बता दें जानकारी छोटी सी। इसके पहले जो 9 अगस्त को तीसरा वीडियो अपलोड हुआ था उसके बारे में जो मैंने डिस्कशन किया था, जो तीसरी पीडीएफ थी, जो तीसरा वीडियो था 9 अगस्त को अपलोड हुआ था, तो उस वीडियो में जो है सेकंड क्वेश्चन था, वहाँ पर कुछ मंत्रियों के नाम लिखे हुए थे, तो उसको उन मंत्रियों के नामों को मैंने बताया था कि कौन सा किसके पास मंत्रालय है। तो जो है उसके विषय में एक पॉइंट था एचआरडी मिनिस्ट्री के बारे में। एचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, और इसी को शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो इसके मंत्री जो हैं वो रमेश पोखरियाल निशंक हैं, ठीक है ना। भारत सरकार के जो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं वो रमेश पोखरियाल निशंक जो उत्तराखंड से हैं वो इसके मंत्री हैं। लेकिन वहाँ पर जो है जो है मैंने उस मंत्रालय के बारे में इस मंत्रालय का मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी को बता दिया था, क्योंकि प्रकाश जावड़ेकर जिससे पहले पूर्व में ये मंत्रालय उन्हीं के पास था पिछली सरकार में, तो उसी वजह से जो है चीज़ें जो है कोई ये चीज़ दिमाग से उतर गई मेरे, और मैंने इसमें आपको ये बता दिया था कि एचआरडी मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर हैं। तो और इसमें जो है तो ये आप ध्यान रखिए, अगर आपने लिख लिया होगा, और इसके पहले मैंने कई बार तो ये चीज़ें बताई हैं कि मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है, उसके पहले दूसरे वीडियो में मैंने बताया था कि रमेश पोखरियाल निशंक हैं, लेकिन तीसरे वीडियो में चीज़ें जो है वो दिमाग से दिमाग में नहीं आई और मैंने जल्दी में नाम प्रकाश जावड़ेकर जी का बोल दिया था, तो वो आप सही कर लीजिएगा। मानव संसाधन विकास मंत्री जो हैं वो रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं, जो कि उत्तराखंड से हैं, ठीक है। चलिएगा अब स्टार्ट करते हैं। ये पिछले वीडियो में था, मैंने बाद में जब वीडियो देखा तो मुझे ध्यान दिया कि ये चीज़ मैंने गलत बताई है आपको, तो उसको सही कर लीजिएगा। चलिएगा इसी के साथ जो है अपना सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। दूसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है कि 6 अगस्त 2020 को केंद्र सरकार ने किसे भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्त किया है? कैग, सी ए जी जिसको आप बोलते हो, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि C A G, controller and auditor general of India, किसे नियुक्त किया गया है? Option Shashikant Sharma, option B Ranjan Kumar Ghosh, option C Rajiv Gauba, option D Girish Chandra Murmu. तो जो भारत के नए सी ए जी बने हैं इनका नाम क्या है, आपको शायद पढ़ा होगा आपने, ऑप्शन डी सही आंसर है, यानी कि गिरीश चंद्र मुर्मू। जी सी मुर्मू जो हैं वो भारत के नए सी ए जी बनाए गए हैं, नियुक्त किए गए हैं। आइएगा इसके विषय में कुछ पॉइंट्स देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि 6 अगस्त 2020 को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के पूर्व उपराज्यपाल, ठीक है ना, लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं, पूर्व राज्यपाल कौन, लेफ्टिनेंट गवर्नर, उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू को भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्त किया है। तो अभी तक जो गिरीश चंद्र मुर्मू हैं वो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे, और जम्मू कश्मीर जब केंद्र शासित प्रदेश बना, ठीक है, जम्मू कश्मीर को जब दो भागों में करके जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश गठित हुए, और उसका जो पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर, पहले उपराज्यपाल बने थे वो गिरीश चंद्र मुर्मू ही हैं, और अभी तक ये थे। लेकिन अब इनको 6 अगस्त को, 5 अगस्त को इन्होंने इस्तीफा दिया और 6 अगस्त को केंद्र सरकार ने इनको सी ए जी अपॉइंट कर दिया, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू जो है वह, वह जो है 1985 बैच के गुजरात कैडर के पूर्व आई ए एस अधिकारी हैं, ठीक है। तो ये गुजरात कैडर से आते हैं, पूर्व आई ए एस हैं कौन, गिरीश चंद्र मुर्मू। उन्हें अक्टूबर 2019 में जम्मू कश्मीर का पहला उपराज्यपाल नियुक्त किया गया था, ठीक है।
वो पहले उपराज्यपाल नियुक्त हुए थे कब? जम्मू कश्मीर के अक्टूबर 2019 में, ठीक है, चलिएगा। और इसके बाद अगला पॉइंट यहाँ पर लिखा है कि इस इस पद पर वह राजीव महर्षि का स्थान लेंगे। किस पद पर? सीएजी के पद पर, ठीक है। सीएजी के पद पर वह राजीव महर्षि का स्थान लेंगे, यानी कि अभी तक राजीव महर्षि सीएजी हैं और अब कौन हो गया है? अब हो गए हैं हमारे गिरीश चंद्र मुर्मू साहब, ठीक है। तो सिंपल सीधी सी बात है, देश का नया सीएजी कौन बन गया? गिरीश चंद्र मुर्मू बन गए। पहला पॉइंट, गिरीश चंद्र मुर्मू जो हैं वो अभी अब तक क्या थे? तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे, पहले उपराज्यपाल जम्मू कश्मीर के, और कैग के पद पर वह किसका स्थान ले रहे हैं? तो राजीव महर्षि का स्थान ले रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, सीएजी के बारे में कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं। हालाँकि सीएजी के बारे में आपने पढ़ा होगा, मैंने क्लासेस में आपको पढ़ाया है। यहाँ पर केवल थोड़ा छोटा सा मैं दो तीन पॉइंट्स आपको डिस्कस कर दूँ। एक इंट्रो बस सीएजी का। सीएजी यानी कि फुल फॉर्म का लिखा हुआ है controller and auditor general of India. ये आपके सामने जो है इसका पूरा नाम लिखा हुआ है सीएजी का। इसको नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहते हैं। अगला पॉइंट लिखा हुआ है कि भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 के अनुसार भारत का एक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा, जिन्हें राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित, ठीक है ना, जिन्हें राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र के द्वारा नियुक्त करेंगे, ठीक है। तो आपसे पूछा जाता है कि सीएजी का जो है पद वो भारतीय संविधान किस अनुच्छेद में है, तो 148 में है। सीएजी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। यहाँ पर एक बात जो लिखी ना कि हस्ताक्षर अपने मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त करेंगे, तो ये चीज़ मैं आपको सीएजी पढ़ाऊंगा जब पॉलिटी में, जो बच्चे एप्लीकेशन पर जो लाइव क्लासेस ले रहे हैं पॉलिटी के लिए, वहाँ पर मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। सीएजी जो है उसकी नियुक्ति के समय जो है राष्ट्रपति एक वारंट यानी कि अधिपत्र जारी करते हैं, और राष्ट्रपति कई सारी नियुक्तियाँ करते हैं, लेकिन महज चार नियुक्तियों में ही वो वारंट अधिपत्र जारी करते हैं सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों के लिए, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के लिए और राज्य के राज्यपालों के लिए और सीएजी के संदर्भ में क्या करते हैं, वारंट या अधिपत्र जारी करते हैं, ठीक है। इसके वो विशेषता क्या कैसे वो सारा मैं सब कुछ आपको बताऊंगा। अगला पॉइंट लिखा हुआ है कि सीएजी को उसके पद से हटाने की प्रक्रिया वही है जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के लिए है, यानी अगर सीएजी को हटाना है तो कैसे हटाएंगे, जैसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाते हैं। उसके बाद इनके कार्यकाल की बात की गई है कि इस पद पर इनका कार्यकाल जो है वो पदभार ग्रहण की तिथि, यानी जिस दिन से अपना वो पद ग्रहण कर लेंगे उस दिन से छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, छः वर्ष पूरे हो जाएं उनके पद ग्रहण करने से लेकर, या फिर उनकी पैंसठ वर्ष आयु पहले पूरी हो जाए, जो पहले पूरा हो जाएगा वही उनका कार्यकाल होगा। और जो सीएजी होता है, सीएजी का काम क्या होता है कि वो जो है भारत सरकार और विभिन्न राज्य की सरकारों का जो है वित्तीय लेखा जोखा रखता है और उसकी रिपोर्ट बनाकर वो केंद्र की रिपोर्ट बनाकर वो राष्ट्रपति को देता है, राज्य की सरकारों की रिपोर्ट बनाकर वो राज्यपाल को देता है, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को रख पाते हैं देश देश की संसद में और राज्यपाल उस रिपोर्ट को रख पाते हैं राज्य की विधानसभा में, ठीक है। आगे क्या चीज़ें हैं सारी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, आपको सीएजी के बारे में कुछ जानकारी दी है और सीएजी नए कौन बन गए हैं, किसके जगह पर बने हैं, सारा सब कुछ आपको मैंने यहाँ पर बताया। तो इसी के साथ जो है सारी चीज़ें आप नोट कर लिए होंगे, ये आर्टिकल वगैरह, कार्यकाल वगैरह, ये सब आप नोट कर लीजिएगा। बाकी हम लोग चलते हैं अपने अगले तीसरे थर्ड क्वेश्चन पर।
तो जो अपना थर्ड क्वेश्चन है वहाँ पर लिखा हुआ है कि 6 अगस्त 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जिसे आ, किसे जम्मू कश्मीर का नया उपराज्यपाल नियुक्त किया है? Option A Kalraj Mishra, option B Manoj Sinha, option C Dinesh Chandra Pandey, option D है आर के माथुर। आपसे पूछ रहा है कि जम्मू कश्मीर का नया उपराज्यपाल कौन बन गया है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि अभी तक जीसी मुर्मू थे, लेकिन अब जीसी मुर्मू सीएजी बन गए, पद खाली हुआ, तो उनकी जगह पर फिर उपराज्यपाल किसको बनाया गया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि मनोज सिन्हा को क्या बनाया गया है, जम्मू कश्मीर का नया उपराज्यपाल या फिर जम्मू कश्मीर का दूसरा उपराज्यपाल कौन बने हैं? मनोज सिन्हा जी बने हैं। देखते हैं इसके कुछ तथ्यों पर बात करते हैं। पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं कि छः अगस्त 6 अगस्त 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वरिष्ठ भाजपा नेता मनोज सिन्हा को जम्मू कश्मीर का नया उपराज्यपाल नियुक्त किया। तो मनोज सिन्हा जो हैं वो भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, सीनियर लीडर हैं बीजेपी के, उनको क्या बनाया गया? उपराज्यपाल। वह जम्मू कश्मीर के दूसरे उपराज्यपाल होंगे। इस पद पर वह गिरीश चंद्र मुर्मू का स्थान लेंगे, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो मैंने बताया था कि जीसी मुर्मू ने उपराज्यपाल के पद से पाँच अगस्त को इस्तीफा दे दिया। मनोज सिन्हा वर्ष 2014 से वर्ष 2019 तक गाजीपुर संसदीय क्षेत्र के से लोकसभा सदस्य रहे हैं, यानी कि उत्तर प्रदेश का जो गाजीपुर संसदीय क्षेत्र है वहाँ से लोकसभा सदस्य कौन रहे हैं? मनोज सिन्हा। कब से कब तक? 2014 से 2019 तक, यानी कि पिछली लोकसभा में, सोलहवीं लोकसभा में, ठीक है। वह 26 मई 2014 से 24 मई 2019, ठीक है, तक नरेंद्र मोदी कैबिनेट में बतौर केंद्रीय रेल राज्य मंत्री, ठीक है ना, तो रेलवे स्टेट मिनिस्टर जो थे वो रहे इतने इतने वर्ष, इतने समय के लिए। 2016 यहाँ पर है, मई 2014 से जो है 2019 तक कैबिनेट में बतौर केंद्रीय रेल राज्य मंत्री, फिर 5 जुलाई 2016 से 24 मई 2019 तक केंद्रीय संचार राज्य मंत्री, यानी कि इन पूरे पाँच सालों में दो मंत्रालय उनके पास रहे, एक केंद्रीय रेल राज्य मंत्री का, फिर केंद्रीय संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार का, दो इनके पास ये पूरे मंत्रालय पाँच साल के कार्यकाल में रहे। इन इस पद पर उनका कार्यकाल जो है पदभार की तिथि से प्रभावी माना जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है आप लिख लीजिएगा कि ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि मनोज सिन्हा जो है वो 2014 से 2019 यानी कि सोलहवीं लोकसभा में उत्तर प्रदेश के किस संसदीय क्षेत्र से लोकसभा सांसद थे, तो गाजीपुर से थे। और पाँच साल में दो मंत्रालय इनके पास है, केंद्रीय रेल राज्य मंत्री का और केंद्रीय संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार का। बस ये दो पॉइंट्स इसके यहाँ पर लिख लीजिएगा और बाकी आंसर जो है आपको तो, तो लिखना ही है कि नए उपराज्यपाल जम्मू कश्मीर के मनोज सिन्हा बने हुए हैं, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन पर, सॉरी चौथा क्वेश्चन, फोर्थ जो है क्वेश्चन, चौथा प्रश्न है, इस पर चलते हैं। तो चौथा प्रश्न जो लिखा हुआ है, आ, लिखा है कि 4 अगस्त 2020 को इब्राहिम अलकाजी का निधन हो गया, वह कौन थे? ठीक है ना, किसका निधन हो गया है? इब्राहिम अलकाजी एक व्यक्ति हैं, इनका 4 अगस्त 2020 को निधन हो गया। तो पूछ रहा है कि वह कौन थे? ऑप्शन ए साहित्यकार, ऑप्शन बी रंग रंगमंच कलाकार, ऑप्शन सी इतिहासकार, ऑप्शन डी पर्यावरणविद। कौन थे ये? चार ऑप्शन में से जो सही ऑप्शन है वो आप, आपका है जो विकल्प बी, यानी कि रंगमंच कलाकार थे इब्राहिम अलकाजी, इनका 4 अगस्त 2020 को निधन हो गया।
क्या इनकी अब इस क्या इनके विषय में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, देख लीजिएगा कि 4 अगस्त 2020 को प्रसिद्ध रंगमंच कलाकार और शिक्षक इब्राहिम अलकाजी का निधन हो गया। उनको भारत में आधुनिक रंगमंच का आधुनिक रंगमंच का पुरोधा और भीष्म पितामह कहा जाता है। यानी कि जो आधुनिक भारतीय रंगमंच है उसमें इनका विशेष महत्व है, विशेष योगदान है, इसी वजह से इनको आधुनिक रंगमंच का पुरोधा और भीष्म पितामह कहा जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट यहाँ पर लिखा है कि वह राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय NSD national school of drama, ठीक है ना, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जो है राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय, उसके सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले निदेशक यानी कि डायरेक्टर रहे हैं। उन्होंने नसीरुद्दीन शाह, ओमपुरी, सुरेखा सीकरी, पंकज कपूर जैसे कई सारे अभिनेताओं का अभिनेताओं की पीढ़ियों का मार्गदर्शन किया है। ठीक है ना, यानी कि ये नसीरुद्दीन शाह के समय से अब जो है ये काम जो है एक्टर्स का मार्गदर्शन उनको करते चले आ रहे हैं। इसके बाद जो है अब यहाँ पर जो कुछ इनके अवार्ड्स हैं, कौन-कौन से अवार्ड्स मिले हैं, ये इंपॉर्टेंट हैं। बाकी चीज़ जो मैंने अभी तक आपको बताई हैं ये आप ना भी लिखें तो आपका कोई यानी कि नुकसान नहीं होने वाला है। लेकिन ये आप जो यहाँ पर जो पुरस्कार वगैरह हैं ये ज़रूर लिख लीजिएगा कि उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ पचास में बीबीसी ब्रॉडकास्टिंग अवार्ड जीता था। ठीक है, उन्होंने उन्हें वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, सॉरी छाछठ में, 1966 में पद्मश्री, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्म भूषण तथा 2010 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि जो है इब्राहिम अलकाजी का निधन हुआ इस, इस तारीख को, इन्हें किस वर्ष पद्म भूषण, इन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, ऐसे कोई भी एक पुरस्कार आपसे पूछ लेंगे। तो तीनों लिखे हैं, छाछठ में पद्मश्री, इक्यानवे में पद्म भूषण और 2010 में पद्म विभूषण। ठीक है, संगीत नाटक अकादमी ने बेहतरीन निर्देशन के लिए उन्हें संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया था। लाइफ टाइम अचीवमेंट के तौर पर उन्हें अकादमी का सर्वोच्च सम्मान संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप भी दी गई थी। तो ये जो है उनको जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट के तौर पर ये फेलोशिप दी गई थी और संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से सम्मानित भी किया गया था। तो इनके बारे में दो तीन पॉइंट्स जो हैं कुछ इनको अवार्ड्स वाले लिख लीजिएगा। और इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले पाँचवें प्रश्न पर। पांचवा प्रश्न यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगस्त 2020 को वित्तीय सेवाओं के विभाग डीएफएस, ठीक है ना, वित्तीय सेवाओं के विभाग जो है डीएफएस यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज, ठीक है, द्वारा जारी नए आंकड़ों के अनुसार देश में प्रधानमंत्री जनधन यो, योजना के तहत अब तक कुल कितने खाते खोल खोले जा चुके हैं, खुल चुके हैं, यानी ठीक है। और प्रश्न आपसे पूछ रहा है, एक योजना यहाँ पर जो है देश में चल रही है प्रधानमंत्री जनधन योजना, उसके तहत आप सभी को पता है कि जो है बैंकों में लोगों के यानी खाते खोले जाते हैं, या ठीक है, उनको खाते खोलने की सुविधा प्रदान की जाती है। तो ये पूछ रहा है कि अब तक ऐसे कितने खाते खोले जा चुके हैं, यानी जनधन योजना के तहत अब तक कितने खाते खुल चुके हैं। तो इसमें चार ऑप्शन है, चालीस करोड़ पाँच लाख, अड़तीस करोड़, पैंतालीस करोड़ दो लाख और पैंतीस करोड़ पाँच लाख। जिसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, यानी कि चालीस करोड़ पाँच लाख खाते अब तक इस योजना के तहत खोले जा चुके हैं, जो एक बड़ा नंबर है। ठीक है, चालीस करोड़ एक बड़ा नंबर है और इस योजना के तहत 40 करोड़ लोगों के देश में खाते खोले जा चुके हैं। तो आइए इसके कुछ तथ्यों पर बात करते हैं। यहाँ पर कुछ तथ्य लिखे हुए हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए इन तथ्यों को लिखना। ठीक है तो यही बात यहाँ पर लिखी कि डीएफएस द्वारा नई, द्वारा जारी नए आंकड़ों के अनुसार देश में प्रधानमंत्री जनधन योजना पीएमजेडीवाई के तहत अब तक कुल 40 करोड़ पाँच लाख खाते खोले जा चुके हैं। यह योजना वित्तीय समावेशन से जुड़ी केंद्र सरकार की प्रमुख योजना है, ठीक है ना? वित्तीय समावेशन से जुड़ी केंद्र सरकार की प्रमुख योजना है। उल्लेखनीय है कि इसका शुभारंभ 28 अगस्त 2014 को किया गया था। ये डेट इंपॉर्टेंट है, ठीक है? आपसे पूछ, पूछा जाता है इस तरीके से कि बताइएगा कि प्रधानमंत्री जनधन योजना कब चालू की गई थी, तो शुभारंभ इसका 28 अगस्त 2014 को हुआ था, घोषणा 14 अगस्त को हुई थी, ठीक है? योजना की सफलता के लिए केंद्र सरकार ने 28 अगस्त 2018 के बाद खोले जाने वाले ऐसे जनधन खातों के साथ दुर्घटना बीमा राशि को दो लाख रुपए कर दिया, जो कि पहले एक लाख रुपए रखी गई थी। सुनिएगा, ये जो काम अरुण जेटली जी जब थे, फाइनेंस मिनिस्टर अरुण अरुण जेटली जी जब थे हमारे बीच, तब उन्होंने इस चीज़ को किया था, अनाउंस किया था कि जो है जब खाते खुलते थे 28 अगस्त 2018 के पहले जो खाते खुल चुके हैं उन खातों पर जो है दुर्घटना बीमा राशि वो एक लाख रुपए थी, ठीक है ना। जो एक्सीडेंटल बीमा है वो एक लाख रुपए था, लेकिन उन्होंने घोषणा की कि 28 अगस्त 2018 के बाद, 28 अगस्त 2018 के बाद जो खाते खुल रहे हैं उनमें जो है वो दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा वहाँ पर यानी कि ग्राहकों का किया जाएगा। इसके साथ ही एक अनाउंसमेंट और की थी कि जो है खाते में ओवरड्राफ्ट की सुविधा सीमा को पाँच हज़ार रुपये से बढ़ाकर दस हज़ार रुपये कर दिया गया, ठीक है। जो ओवरड्राफ्ट की सुविधा थी उसको पाँच हज़ार से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, दस हज़ार। पहले कितना था पाँच हज़ार, अब कितना हो गया है, दस हज़ार हो गया है, ठीक है। ओवरड्राफ्ट ना मालूम हो आपको तो बता दूँ, ओवरड्राफ्ट यानी कि एक वो सुविधा इस खाते के तहत है कि अगर किसी ग्राहक के खाते में पैसा नहीं भी है तब भी तब भी वह जो है वो तय सीमा तक यानी कि दस हज़ार रुपये तक की पैसा अपने खाते से निकाल सकता है, लेकिन कब, जब उसका BANK रिकॉर्ड अच्छा है तब, ठीक है। मान लीजिएगा उसका BANK रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है, वो पैसे जो है लगातार जो है जमा भी करते रहता है, निकालते भी रहता है, ठीक है, उसका BANK रिकॉर्ड अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके BANK रिकॉर्ड में, ठीक है। तो इस इस इसके वजह से क्या उनको एक प्रॉफिट देना है कि अगर मान लीजिए किसी समय पैसा नहीं है तो आप दस हज़ार रुपये तक पैसा निकाल सकते हैं ओवरड्राफ्ट की सुविधा से। ये एक लाभ उनको दिया गया। केंद्र सरकार ने इस योजना के तहत प्रत्येक घर से BANK खाता खोलने के बजाय अपना ध्यान अब प्रत्येक वयस्क का BANK खाता होने की तरफ कर दिया। यानी कि अभी तक क्या था, इनका इस योजना का मोटो था कि प्रत्येक घर से एक BANK खाता खोला जाए, लेकिन अब इनका मोटा हो, मोटो हो गया है कि प्रत्येक वयस्क का एक BANK खाता खोला जाए, ठीक है। सबसे खास बात, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है यहाँ पर कि इस योजना के खाता धारकों में 50 प्रतिशत से अधिक महिलाएँ हैं, ठीक है। यानी ये जो चालीस करोड़ पाँच लाख खाते खुले हैं ना, इसमें 50 परसेंट प्लस यानी कि 20 करोड़ से अधिक खाते केवल महिलाओं के हैं। तो इस योजना का उद्देश्य सभी की बैंकिंग तंत्र तक पहुँच पहुँच सुनिश्चित करने के साथ ही समाज के कमजोर और निम्न आय वर्ग के हर व्यक्ति का बुनियादी बचत बैंक खाता, जरूरत के मुताबिक कर्ज लेने की सुविधा तथा बीमा और पेंशन की सुविधा मुहैया कराना है। यानी इस योजना से पहले लोगों के पास खाते बहुत कम होते थे, क्योंकि खाते खुलवाना इतना आसान नहीं होता था, लोगों को बैंकों तक जाना होता था और जो यानी गरीब या ग्रामीण क्षेत्र के लोग होते थे, जो अशिक्षित होते थे, उन लोगों के लिए खाता खोलना एक बहुत बड़ा काम होता था। BANK जाना है, वहाँ पर खाता कैसे खोलना है, फॉर्म कैसे भरना है, ये सारी औपचारिकताएँ पूरी करने से वह डरते थे और कई बार ये औपचारिकताएँ पूरी ना कर पाने के कारण उनका खाता नहीं भी खुल पाता था। तो जो है कि सरकार ने क्या कर दिया, एक जनधन योजना, यानी कि और इस योजना के तहत गाँवों में कैंप लगा लगा कर, शहरों की बात नहीं है, गाँवों में खुद BANK वालों ने जा जाकर कैंप लगा लगा कर लोगों के खाते खुलवाए हैं। केवल ए और छोटी थोड़ी सी औपचारिकताओं से उनका खाता खुल गया, जिसकी वजह से लाभ मिल रहा है। और महिलाओं के पचास परसेंट अधिक खाते होने का लाभ ये मिला कि अभी लॉकडाउन में जो है जिन महिलाओं के जनधन खाते थे, उन महिलाओं के खाते में पाँच सौ रुपये प्रति माह सरकार की तरफ से भेजे गए। तो आप समझ लीजिएगा कि बीस करोड़ महिलाओं, बीस करोड़ से अधिक महिलाओं के खातों में ये राशि पाँच सौ रुपये प्रति माह भेजी गई है। तो ये फ़ायदा इस चीज़ का मिला यहाँ पर, लोग बैंकों से जुड़ सके, अपने छोटे छोटे काम सारे वो BANK से कर सकते हैं, चाहे वो अब किसान सम्मान निधि योजना की राशि आती हो, चाहे वो गैस की सब्सिडी आती हो, या फिर वो खाद की सब्सिडी आती हो, कोई भी ऐसी जो सब्सिडी वगैरह जो सरकार का लाभ सरकार से मिलता है, वो सारा आप लोगों को डायरेक्ट मिल सकता है, ठीक है, बिना किसी खोखट के। तो ये सुविधा यहाँ पर दी गई है इस जनधन खाते योजना के तहत। तो इसमें पचास चालीस करोड़ पाँच लाख खाते तक खुल चुके हैं और पचास परसेंट अधिक महिलाओं के खाते हैं। और इसके बारे में सारा सब कुछ मैंने आपको बताया कि जो एक्सीडेंटल बीमा राशि है वो एक लाख से दो लाख हो गई और ओवरड्राफ्ट की सुविधा पाँच हज़ार से दस हज़ार हो गई है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट्स आप लिख जरूर लीजिएगा जो मैंने बताए हैं आपको। इसके बाद जो अपना छठवां प्रश्न आता है और छठे प्रश्न में लिखा हुआ है कि पाँच अगस्त 2020 को केंद्र सरकार ने भारतीय प्रतिभूति प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी के अध्यक्ष अजय त्यागी के कार्यकाल में कितने माह की वृद्धि कर दी है। तो सेबी के जो अध्यक्ष हैं अजय त्यागी हैं, उनका कार्यकाल खत्म हो रहा था अभी अगस्त में, लेकिन सरकार ने उनका कार्यकाल बढ़ा दिया है। कितना बढ़ा दिया है? उत्तर सही है ऑप्शन ए यानी कि 18 माह। आइए कुछ इनके पॉइंट्स देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि 5 अगस्त को केंद्र सरकार ने सेबी के अध्यक्ष के रूप में अजय त्यागी के कार्यकाल को 18 माह के लिए बढ़ा दिया। अब उनका कार्यकाल 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2022 तक के लिए हो गया है, ठीक है। इससे पूर्व अभी क्या कार्यकाल क्या हो गया इनका? एक सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2022 तक। इसके पूर्व उनका कार्यकाल मार्च 2020 से अगस्त 2020 तक छः माह के लिए विस्तार दिया गया था। यानी कि इनका ऑफिशियल जो कार्यकाल है वो मार्च में ख़त्म हो गया था फरवरी में, ठीक है। तो इनको छः माह का विस्तार दिया गया, मार्च 2020 से अगस्त 2020 तक का विस्तार दिया गया। अभी अगस्त में फिर इनका कार्यकाल समाप्त हो गया, तो अभी इनको सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2022 तक के लिए 18 माह का विस्तार दिया गया है। किसको? अजय त्यागी को, जो कि सेबी के अध्यक्ष हैं। यहाँ पर सेबी के बारे में लिखा हुआ है कि यह देश में प्रतिभूति और वित्त का वैधानिक नियामक बोर्ड है। इसकी स्थापना भारतीय प्रतिभूति और विनिमय विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के प्रावधानों के तहत 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है। तो यहाँ पर बताया है कि सेबी की स्थापना कब हुई थी? 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है? जो है एस ई बी आई जो है सिक्योरिटी, क्या है full form? The securities and exchange board of India. Full form लिख लेना, यहाँ पर मैंने नहीं लिखा हुआ है। The securities and exchange board of India, ये सेबी का फुल फॉर्म है, ठीक है। तो सेबी के बारे में बताया मैंने, स्थापना उन्नीस सौ बानवे, मुख्यालय मुंबई, फुल फॉर्म बताया, और अध्यक्ष कौन है? अजय त्यागी, जिनका कार्यकाल दूसरी बार विस्तार किया गया है। आइए अपने प्रश्न अगले सातवें प्रश्न पर चलते हैं। अगस्त 2020 में भारत ने Maldives industrial fisheries company limited में मत्स्य पालन में सुविधाओं का विस्तार करने के लिए मालदीव सरकार को कितने करोड़ अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया हुआ है? यानी कि भारत ने मालदीव को ऋण दिया है, किस वजह से दिया है? मालदीव इंडस्ट्रियल फिशरीज कंपनी को ऋण दिया है। क्यों दिया है? मत्स्य पालन में सुविधाओं का विस्तार करने के लिए। जो मछली पालन है उसमें सुविधाओं को, को वृद्धि करने के लिए, सुविधाओं को बढ़ाने के लिए भारत सरकार ने मालदीव सरकार को लोन दिया है। तो पूछ रहा कितना दिया है, तो चार ऑप्शन है। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए है, यानी कि एक करोड़ अस्सी लाख अमेरिकी डॉलर, ठीक है। एक करोड़ अस्सी लाख अमेरिकी डॉलर का ऋण भारत ने मालदीव को दिया है। कुछ पॉइंट्स यहाँ पर देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि इस ऋण का इस्तेमाल मछलियों को संग्रहित करने और उनके भंडारण की सुविधाओं और जो है टूना मछली पकाने तथा मछली के चारों की तैयारी के लिए संयंत्रों की स्थापना में किया जाएगा, ठीक है। मछलियों को संग्रहित करने, उनको सुरक्षित करने और उनके जो भंडारण की सुविधा उसको बढ़ाने के लिए और मछली के चारे की तैयारी के लिए जो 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 संयंत्र, जो प्लांट बनाए जाते हैं उनकी स्थापना में इसका प्रयोग किया जाएगा इस ऋण का। ये ऋण भारत सरकार द्वारा 80 करोड़ अमेरिकी डॉलर ऋण की पेशकश का एक हिस्सा है, यानी कि भारत सरकार ने मालदीव को मालदीव को 80 करोड़ यूएस डॉलर ऋण की पेशकश की है, उसी का ये एक हिस्सा है, एक करोड़ अस्सी लाख अमेरिकी डॉलर। इस ऋण को 20 वर्ष में अदा करना है, यानी कि मालदीव को 20 साल में ये पैसा भारत को वापस कर देना है, जिसमें 5 वर्ष की छूट भी दी जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखना है, भारत सरकार ने अभी हाल ही में मालदीव को लोन दिया है, कितना दिया है और कितने साल के लिए दिया है, कितनी छूट दी है, ठीक है, और क्यों दिया है, तो मत्स्य पालन की सुविधाओं को बढ़ाने के लिए। यही पॉइंट आपको ये पूरा पॉइंट इतना बड़ा नहीं लिखना है, बस मछली पालन की सुविधाओं को बढ़ाने के लिए ऋण दिया है, कितना दिया है, कितने साल के लिए दिया है। अगली बात यहाँ पर मालदीव की राजधानी क्या है? माले।
एक ये जो है मालदीव जो एक आपका द्वीपीय देश है, ठीक है, इसकी राजधानी क्या है? माले। राष्ट्रपति कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोलेह, इसके मालदीव के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो मालदीव से जुड़ी जानकारी भी आपको मैंने दी है। अब यहाँ पर हम लोग अपने अगले प्रश्न प्रश्न नंबर आठ की तरफ चलते हैं। आठवां प्रश्न लिखा हुआ है, इकतीस जुलाई 2020 को किस राज्य के पूर्व राज्यपाल राम डी प्रधान का निधन हो गया? यानी कि इकतीस जुलाई 2020 को एक राज्यपाल किसी राज्य के हैं, उनका निधन हुआ है। नाम क्या है? राम डी प्रधान। पता नहीं किस राज्य के हैं, और असम के हैं, अरुणाचल के हैं, मध्य प्रदेश के हैं या फिर राजस्थान के हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, कहाँ के हैं? अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल राम डी प्रधान का निधन हो गया है। इसे, इनसे जुड़े कुछ पॉइंट्स देख लीजिएगा। इकतीस जुलाई 2020 को पूर्व आईएएस अधिकारी एवं अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल राम डी प्रधान का निधन हो गया। वह मार्च उन्नीस सौ सत्तासी से मार्च 1990 तक अरुणाचल के राज्यपाल रहे। पॉइंट ये लिख लीजिएगा कि अरुणाचल के राज्यपाल कब से कब तक रहे? उन्नीस सौ सत्तासी से 1990 तक, ठीक है। उन्होंने राजीव गांधी सरकार में केंद्रीय गृह सचिव के रूप में भी कार्य किया। जब राजीव गांधी की सरकार थी देश में, उस समय इन्होंने जो है केंद्रीय गृह सचिव के रूप में भी कार्य किया, ठीक है। केंद्र गृह मंत्रालय के सचिव के रूप में भी कार्य किया। उन्होंने असम समझौते और मिजोरम शांति समझौते पर हस्ताक्षर करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। असम का समझौता और मिजोरम का जो शांति समझौता हुआ था उस पर हस्ताक्षर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आप लोग गूगल पर जाकर या कहीं पर भी बुक में जाकर, नोट्स में जाकर चेक करिएगा कि असम समझौता और मिजोरम शांति समझौता ये क्या था, इसके बारे में पढ़िएगा। अगला पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि वह छब्बीस ग्यारह मुंबई हमलों की जांच हेतु तो गठित उच्च स्तरीय जांच आयोग के अध्यक्ष भी थे। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए। क्वेश्चन आपसे राज्यपाल के विषय में ना पूछकर यही पूछ देगा कि छब्बीस ग्यारह मुंबई हमलों की जांच के लिए जो उच्च स्तरीय गठित समिति हुई थी, आ, आ, जिसकी अध्यक्षता में आयोग बना था, वह कौन है जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो राम डी प्रधान है, ठीक है ना। जो छब्बीस ग्यारह का आपको हमला याद होगा 2008 में 26 नवंबर मुंबई हमला, उसके लिए जो आयोग बना था उसकी जांच करने के उसके अध्यक्ष भी यही थे। उन्हें उन्नीस वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में पद्म भूषण से सम्मानित भी किया गया था। किसको? राम डी प्रधान जी को, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, ये कुछ पॉइंट्स हैं, इनको लिख लीजिएगा। ये पॉइंट है, ये पॉइंट है और ये पॉइंट आपका, ये तीन पॉइंट आपको इस क्वेश्चन में डालने हैं, ठीक है। बाकी तो आपका क्वेश्चन खुद ही बता रहा है क्या करना है। इसके बाद जो है अरुणाचल के बारे में अगर बात करें तो सीएम कौन है? अरुणाचल के सीएम है श्री पेमा खांडू जी। अरुणाचल के सीएम कौन है? श्री पेमा खांडू जी। और वर्तमान समय में अरुणाचल के राज्यपाल कौन है? वर्तमान समय में अरुणाचल के राज्यपाल हैं श्री बी डी मिश्रा जी, ठीक है। वर्तमान समय में अरुणाचल के राज्यपाल हैं श्री बी डी मिश्रा जी और सीएम हैं श्री पेमा खांडू जी। और अगर बात करें कि अरुणाचल प्रदेश का जो है वो गठन कब हुआ था, ये उसे राज्य का दर्जा कब मिला था, किसको? अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा जो है वो कब मिला था? तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी, ठीक है, 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को क्या मिला था? अरुणाचल को राज्य का दर्जा। इससे पहले वह क्या था? एक केंद्र शासित प्रदेश हुआ करता था, लेकिन 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को इसे क्या हुआ? एक राज्य का दर्जा दिया गया। ठीक है, तो आइएगा इस क्वेश्चन को समाप्त करते हुए अगले प्रश्न नंबर नौ की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर नौ यहाँ पर लिखा है, कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रति भारत सरकार की आकस्मिक प्रतिक्रिया सहायतार्थ एडीबी ने हाल ही में कितनी राशि का अनुदान स्वीकृत किया है? यानी कि क्वेश्चन को समझिएगा क्या लिखा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन के समय भारत सरकार जो है उसकी आकस्मिक प्रतिक्रियाओं के लिए, यानी कि भारत सरकार को जो है कोविड नाइन्टीन के समय व्यवस्थाएँ करने के लिए, उनको चीज़ों को मैनेज करने के लिए, सहायता करने के लिए एडीबी ने भारत को कितने कितनी राशि का अनुदान स्वीकृत किया है, यानी एक जो ग्रांट कितना स्वीकृत किया हुआ है। ऑप्शन तीन मिलियन डॉलर, पाँच मिलियन डॉलर, आठ मिलियन डॉलर या फिर बारह मिलियन डॉलर। इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन ए यानी कि तीन मिलियन डॉलर यहाँ पर अनुदान स्वीकृत किया गया है एडीबी के द्वारा भारत की सहायता के लिए कोविड नाइन्टीन के समय में। ठीक है, तो इसके कुछ पॉइंट्स देखिएगा। पॉइंट्स में लिखा हुआ है कि जुलाई 2020 में बहुपक्षीय वित्तीय एजेंसी, बहुपक्षीय मतलब कई पक्षों पर काम करने वाली एक जो फाइनेंशियल एजेंसी है एडीबी, उसने भारत के लिए तीन मिलियन डॉलर के अनुदान को स्वीकृति दी है। यह अनुदान कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रति भारत सरकार की आकस्मिक प्रतिक्रिया के सहायतार्थ स्वीकृत किया गया है, यानी कि सहायता करने के लिए स्वीकृत किया गया है। इसका उपयोग भारत की कोविड नाइन्टीन प्रतिक्रिया को मजबूत करने के लिए करने हेतु आवश्यक वस्तुओं के साथ साथ थर्मल स्कैनर्स के प्रपण हेतु किया जाएगा। ठीक है ना, कोविड नाइन्टीन के समय में उसे निपटने के लिए भारत जो है इसका उपयोग करेगा और जो जो चीज़ें जो यानी कि यहाँ पर कदम उठाने हैं, मजबूत कदम, उसके साथ साथ जो है थर्मल स्क्रीनिंग की प्रक्रिया को भी स्थापित करने के लिए ये काम इस ऋण का यूज किया जाएगा। ठीक है, अगला पॉइंट लिखा है कि ध्यातव्य है कि इससे पूर्व 28 अप्रैल 2020 को भी एडीबी ने इसी उद्देश्य के तहत एक दशमलव पाँच बिलियन डॉलर की राशि स्वीकृत की थी केयर्स प्रोग्राम के तहत। ठीक है ना, भारत सरकार को एडीबी ने इससे पहले अप्रैल 2020 में भी डेढ़ डेढ़ बिलियन, यहाँ पर बिलियन है मिलियन नहीं है, डेढ़ बिलियन डॉलर की राशि स्वीकृत की थी किस प्रोग्राम के तहत? तो ये प्रोग्राम का नाम है केयर्स प्रोग्राम के तहत। अभी आपको ये देखना है कि केयर्स प्रोग्राम क्या है, इसका फुल फॉर्म आपसे पेपर वगैरह में पूछ लेंगे कि एडीबी का केयर्स प्रोग्राम क्या है, इसका पूर्ण रूप क्या है। तो एडीबी द्वारा संचालित को इसका फुल फॉर्म पढ़ रहा हूँ मैं, सुनिएगा। Covid nineteen active response, Covid nineteen active response and and expenditure support. ठीक है, C for Covid nineteen, A for active, R for response, E for expenditure, S for support, ठीक है। तो ये केयर्स का फुल फॉर्म है, इसका जो है पूर्ण नाम है, इसको लिख लीजिएगा। इसके बाद लिखा हुआ है कि केयर प्रोग्राम का वित्त पोषण जो है वो किसके द्वारा होगा? सीपीआरओ के द्वारा होगा। किसके द्वारा होगा? सीपीआरओ के द्वारा वित्त पोषण, यानी कि केयर प्रोग्राम में जो पैसा लग रहा है वो कौन लगा रहा है? सीपीआरओ लगा रहा है। अब सीपीआरओ का पूर्ण रूप क्या है? Covid nineteen pandemic response option, Covid nineteen pending pandemic response option. तो ये सीपीआरओ और जो है केयर्स, ये दोनों चीज़ें जो हैं एडीबी से संबंधित हैं। इनके पूर्ण नाम फुल फॉर्म ज़रूर लिख लीजिएगा, ये पूछे जा सकते हैं आपसे, ठीक है। और एडीबी के बारे में यहाँ पर मैंने जानकारी दी है। एडीबी का फुल फॉर्म क्या है? एशियन डेवलपमेंट BANK, ठीक है ना, एशियाई विकास BANK, जिसकी स्थापना 19 दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ को हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? फिलीपींस की कैपिटल मनीला में इसका एडीबी का हेडक्वार्टर है। एडीबी के अध्यक्ष कौन है? मासात्सुगु आशाकावा। मासात्सुगु जो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिएगा ध्यान से। मासात्सुगु जो लिखा हुआ है आशाकावा, ये जापान के हैं और ये वर्तमान समय में एडीबी के अध्यक्ष हैं, ठीक है। और इसी के साथ यहाँ पर ये अपना प्रश्न जो है वो समाप्त होता है। अगला प्रश्न नंबर 10, उसको देखते हैं। लिखा हुआ है कि 29 जुलाई 2020 को संपन्न संपन्न तिरपनवें बील अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव 2020 ग्रैंड मास्टर ट्रायथलॉन का खिताब किसने जीता? Option A Radoslaw Wojtaszek, option B P Harikrishna, option C David Anton Guijarro, option D Noel Studer. सही आंसर इसका ऑप्शन ए है राडोस्लाव वोत्ताजेक, ठीक है, वोत्ता वोजताजेक, ठीक है। इसके पॉइंट्स देख लीजिएगा। उन्नीस जुलाई 2020 से उनतीस जुलाई 2020 के मध्य ये जो है तिरपनवा बील अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव संपन्न हुआ है। कहाँ पर? बायने, स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड के शहर बायने में ये जो है शतरंज महोत्सव आयोजित हुआ। इस शतरंज महोत्सव का खिताब पोलैंड के राडोस्लाव वोजताजेक ने जीता है, ठीक है ना। तो ये जो राडोस्लाव है ये कहाँ के हैं? पोलैंड के हैं, ये ध्यान रखिएगा। ये पॉइंट आप लिख दीजिएगा कि विजेता कौन है, विजेता का नाम और कहाँ से है, पोलैंड से। कहाँ हुआ, कब से कब तक हुआ, ये चीज़ आप इंपॉर्टेंट नहीं है, मत लिखिएगा। बस विजेता कौन है और वो कहाँ से ज़रूर लिखिएगा। और यहाँ पर अगला पॉइंट जो है, भारतीय ग्रैंड मास्टर पी हरिकृष्णा दूसरे स्थान पर रहे हैं, यानी कि राडोस्लाव के बाद जो दूसरे स्थान पर आया वो कौन है? पी हरिकृष्णा, जो कि भारतीय हैं। पी हरिकृष्णा ने अंतिम दौर में स्पेन के डेविड एंटोन गुइजारो को पराजित किया, ठीक है ना। पी हरिकृष्णा ने अंतिम दौर में स्पेन के डेविड एंटोन गुइजारो को पराजित किया, ठीक है। तो यहाँ पर ये जानकारी आप ध्यान रखिएगा कि जो जो बील अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव उसका विजेता कौन है? पोलैंड के राडोस्लाव हैं। दूसरे नंबर पर भारत के ग्रैंड मास्टर जो है पी हरिकृष्णा वहाँ पर रहे हैं। तो आज के जो 10 क्वेश्चन की श्रृंखला थी, चौथा पीडीएफ जो था ये अपना कंप्लीट होता है।
और अगला वीडियो फिर इसी इसी कड़ी में जो है पांचवा वीडियो आपको अगले दिन प्राप्त होगा। तो जो है इन चीज़ों को आप जो अच्छे से लिखिएगा, सारे नोट्स बनाइएगा और कोई आपका क्वेश्चन कोई आपका डाउट वो आप जाके कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है, चीज़ें आपको समझ में आती हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा, इसमें कोई कंजूसी ना करें। लाइक के साथ साथ शेयर भी ज़रूर करने का प्रयास करें, जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाइएगा तो यहाँ पर चीज़ें अच्छे से जो है जारी रह सकेंगी, लगातार आपको यहाँ पर चीज़ें ये मिलती रहेंगी। और जो है यहाँ पर जो बताया था मैंने आपको कि एप्लीकेशन पर जो है क्लासेस आपकी एकदम अच्छे तरीके से जो है लॉन्च हो गई हैं और यहाँ पर वो सफलतापूर्वक चल रही हैं। लेखपाल का जो है बैच उसमें कोर्स शुरू हो चुका है, तो जिन विद्यार्थियों को लेखपाल या पुलिस SSC किसी भी चीज़ का बैच को ज्वाइन करना है तो वो इस नंबर पर कांटेक्ट करें, GYAN_SAGAR एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और वहाँ पर जानकारी प्राप्त करें, ठीक है, और पढ़ाई को अपने जारी रख सकें। ये पीडीएफ जो है आपको डेली की तरह, हर बार की तरह ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल, GYAN_SAGAR के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो वहाँ से इस पीडीएफ को आप प्राप्त कर लीजिएगा। और अगले वीडियो के तब मिलते हैं, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा। जय हिंद।